चम्बा में तीसा बैरागर मार्ग पर पतोगन के पास अचानक पहाडी से पत्थर चलती कार पर आगिरा, जिस कारण कार अनियंतरित होकर खाई में जा गिरी, इस हादसे में दो की मौत हो गई और चार गंभीर रूप से खायल हैं, सभी कार सवार बैरागर जातर देखने जा रहे थे, तभी रास्ते में यह हादसा हो गया, सूजना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुचकर घायलों को तीसा अस्पताल पहुचाया और शवों को खाई से निकाला, मरने वालों की पहचान मान देई पत्नी चैनलाल आयू 38 वर्ष वक्यूम खान पुत्र शेर मुहमद आयू 33 वर्ष निवासी गाव वडाखर थनेई कोठी के रूप में हुई, इसके अलावा केहर सिंह पुत्र मोती राम आयू 49 वर्ष, कमाल दीन उर्फ काकू पुत्र किरम आयू 23 वर्ष, पूजा पुत्री मान सिंह आयू 19 वर्ष, मनीशा पत्नी केसू आयू 32 वर्ष निव इस पी अभिशेक यादव ने बताया कि हाथसा दो फर करीब एक बजे घटा जिसमें कार तीसा बैरागर मार्ग के पतोगन के पास पहुंची तो पहाडी से एक बड़ा पत्थर कार पर आगिरा, इस कारण चालक ने कार से नियंतरन खो दिया और कार अनियंतरित होकर गहरी खाई में गिर कर एक पेर से टक्रा गए। कार को खाई में गिरता देख आसपास के स्थानिय लोग बचाव के लिए दौड़े। लोगों ने इसकी सूचना पुलिस थाना तीसा को भी दी। पुलिस और स्थानिये लोगों ने मौके पर पहुच कर सभी को बाहर निकाल कर अस्पताल पहुंचाया जहां दो लोगों को मृत घोशित कर दिया गया पुलिस हादसे की जांच कर रही है शब पोस्ट मार्टम करवाने के बाद परिजनों को सौंप दिये गए है एस्टीम चुराश शशिपाल शर्मा ने बताया कि प्रशासन की ओर से हादसे में मारे गए लोगों के परिजनों को 25-25 हजार वगायलों के परिजनों को 5-5 हजार रुपए की फौरी राहत राशी प्रदान कर दी गई है